आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा WordPress का बहुत ही कॉमन error है, there has been a critical error on your website, please check your site admin email inbox for instruction. ये बहुत ही कॉमन error है, अक्सर वेबसाइट्स में, WordPress की वेबसाइट में ये error आता है। और मैं भी अभी प्रेजेंटली लॉगिन था और रिसेंटली मेरे वेबसाइट पे ये error आया, तो मैंने सोचा क्यों ना इसके ऊपर एक वीडियो बना लिया जाए। तो देखते हैं कि इस error को कैसे सॉल्व करते हैं और किस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, ये वीडियो को देख रहे हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छा लगे, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तो मुझे कमेंट्स करें और वीडियो को लाइक एंड Share करें। तो सबसे पहले इस error को चेक करने के लिए आपको आना रहेगा आपके मेल में, और ये आपको एक ऑटोमेटिकली मेल भेज देते हैं। अगर इन केस आपको मेल नहीं आता है तो उसका स्टेप भी मैं आपको बताऊंगा। सो, मैंने यहाँ पर मेरा मेल खोला हुआ है जो एडमिन का ईमेल है, बट मुझे ये ईमेल्स यहाँ पर नहीं आया। ये रिसेंटली हुआ है और रिसेंट मेरे पास जो ईमेल है वो आज की डेट में WordPress से नोटिफिकेशन कोई भी नहीं है। मैंने स्पैम भी चेक किया है, इंपॉर्टेंट्स और सारे फोल्डर्स मैंने चेक कर लिए। सो, अभी ये मुझे मेल नहीं मिला, तब आप इसको कैसे करेंगे, तो उसके बाद आपको आना रहेगा, आपके सी पैनल में लॉगिन करना रहेगा। सी पैनल से हम इसको चेक करेंगे। सी पैनल में आप आइए, लॉगिन कर लीजिए, उसके बाद क्लिक करिए फाइल मैनेजर पर। एंड फाइल मैनेजर में आने के बाद आपको आना है public underscore H T M L और इसके अंदर आपको देखना है configuration file W P dash config dot P H P. इसको करना है आपको एडिट। बट एडिट करने से पहले एक क्विक टिप्स है जो मैं इसके बारे में देना चाहूँगा कि ये error जो है वो बहुत टेम्परेरी error होता है और अगर आप इसको दो से तीन बार रिफ्रेश करेंगे तो मे बी ये error आपका चला जाए, बट इसको परमानेंट सॉल्व करने के लिए हम चलते हैं सी पैनल की ओर। सो, इसको आप सेलेक्ट करिए फाइल को और ऊपर एडिट का आइकॉन है या राइट क्लिक करके भी आप इसको एडिट कर ले सकते हैं। सो, आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है नीचे, तो नीचे आप स्क्रॉल करेंगे आपको मिलेगा define W P underscore debug and call comma false. So false को आपको करना है ट्रू, एंड ट्रू करने के बाद आप इसको सेव कर लीजिए और सेव करने के बाद आप वापस से आपके error पेज पे आइए और उसको रिफ्रेश करिए। सो, यहाँ पर जो इसका एक्चुअल error रहेगा वो यहाँ पर error दिखाएगा और अदरवाइज वो सॉल्व हो जाएगा। जैसा मैंने बताया था कि वो रिफ्रेश पे सॉल्व हो जाता है, बट जो हमारा एक्चुअल error था वो हमें अभी भी पता नहीं चला। समटाइम्स जो है ये error आता है आपका मेमोरी लिमिट कम होता है उसके हिसाब से भी। तो आपको एक और सजेशन है, टिप्स है कि आपको यहाँ से आपका एक कोड लीजिए, define function W P underscore memory underscore limit, और उस लिमिट को आप ये पूरा कॉपी कर लीजिए। ये कोड मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ और उसके नीचे ही आप एंटर करके ये कोड पेस्ट कर दीजिए। लेकिन जब भी ये कोड पेस्ट करेंगे तो आप देख लीजिए कि आपको कोई error ना आ रहा है। सेव करने के बाद आप देखेंगे तो आपका जो मेमोरी लिमिट है वो इंक्रीज हो जाता है और जैसा कि आपने आपका जो error है वो निकल जाता है, उसके बाद जो आपका wp_debug जो है वो आप वापस से फॉल्स कर दीजिए। मुझे वो error एक्चुअली मिला नहीं, वो टेम्परेरी error था किसी प्लगइन की वजह से, और जो अभी मेरा प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व हो गया है। तो thank you for watching our video. अगर आपको कुछ भी इससे रिलेटेड क्यूरी आता है, आगे का नहीं सॉल्व होता है, तो मुझे नीचे कमेंट्स में लिखिए, मैं डेफिनेटली आपको सॉल्व करने की कोशिश करूँगा।